Hello guys, welcome to my YouTube channel Food Vlogger World. मैं आज आपको अपने वीडियो में दिखाने वाला हूं कि मैंने एक Naaptol से परचेस किया है जो है एक Air presser 300 psi का। तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसे ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं। तो आप देख सकते हैं कि ये मुझे किस पैकेट में मिला था और ये अभी किस तरह का है। तो आप ये Air presser को देख पा रहे हैं, एक बार इसे अच्छे से देख लीजिए। ये इसका है जो टायर्स में लगता है। मैंने वैसे तो इसे Cycle में लगाने की कोशिश की पर मुझसे नहीं हो पा रहा था क्योंकि इसके कोई भी माउंट्स इसमें फिट ही नहीं आ पा रहे थे। मुझे लगा था ये माउंट होगा पर मैंने इसे कट तक कर दिया पर ये अंदर घुस नहीं पाया। और ये देख रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ Car से कनेक्ट होने के लिए है। अगर आप इसे घर में नॉर्मली यूज करना चाहते हैं तो ये बहुत बड़ा दिक्कत बन सकता है। पता नहीं इन्होंने इसका, मैं इसका क्या करूँगा अगर गाड़ी किसी के पास नहीं हुई तो। तो आप देख सकते हैं इतनी घटिया क्वालिटी के डब्बे में ये आया था। आपको लग रहा होगा कि मैंने इसे फाड़ा है, पर मैंने इसे फाड़ा नहीं है। जैसे ही मैंने इस पैकेट को खोला ये इस तरह का ही बन के आया। ये तो मुझे सबसे वर्स्ट क्वालिटी का डब्बा लगा। तब मैंने इसे खोला तो इसका को एक पीस टूटा हुआ भी मुझे मिला। मुझे नहीं पता वो कहाँ से टूटा हुआ निकला है, पर वो टूटा हुआ था। जब मैंने इसे ऑन किया तो ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा था और मुझे इसे पकड़ना पड़ रहा था इसे स्टेबल करने के लिए। और इसकी ये कहता तो है 300 psi, पर मैं तो पागल हो गया, इसे यूज भी नहीं कर पा रहा था मैं। Car में मैंने तब डाला तो मुझे लगता है कि 30 मिनट एक टायर को फुल करने में लगेंगे, तो समझ आइए 4 टायर को भरने में तो जमाना निकल जाएगा।
तुम क्यों हिला रही हो?
इसकी तार की लेंथ तो इतनी तो है कि Car के चारों टायर तक पहुंच सके, पर टायर से थोड़ा सा भी आप आगे करके इसे यूज करना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। और ये सिर्फ डीसी करंट सपोर्ट करता है, तो अगर आप चाहते हैं कि आप इसे घर में नॉर्मली यूज कर सकें तो आपको बहुत ज़्यादा जुगाड़ लगाना पड़ेगा, जिसकी आपको बहुत ज़्यादा ये मेहनत लग सकती है। अब मैं इसके एसेसरीज़ का बात करता हूँ। ये जो रेड वाला है इसे आप किसी ट्यूब में हवा भरने के लिए कर सकते हैं। ये जो है इसे आप किसी Football या फिर बलून में हवा भरने के लिए यूज कर सकें। ये Cycle में हवा भरने के लिए, पर मुझसे तो Cycle में नहीं घुसा, तो अगर आपसे हो सके तो आप देखिएगा। मुझे, मुझे मैंने तो काफ़ी मेहनत की और इसे कट भी कर दिया ताकि मैं इसे टायर के अंदर घुसा सकूँ, फिर भी अच्छी तरह से फिट नहीं आ पा रहा है। और मुझे नहीं पता कि यहाँ पर ये जो हिस्सा है ये किस काम आता है। अगर आपको पता हो तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।
अगर मैं इसके हवा भरने वाले इस हिस्से की बात करूँ तो इसकी लंबाई ये इतना छोटा है कि मैं तब इसे इस तरह से घुसाऊंगा तो देखिए क्या होता है। तो आप समझ सकते हैं कि इसे स्टेबल करना कितना मुश्किल होगा। कॉर्ड ठीक है, पर ये इसे थोड़ा फ्लेक्सिबल होना चाहिए था या फिर थोड़ा बड़ा भी होना चाहिए था। देख सकते हैं इतनी छोटी सी ही इसकी लंबाई है। आप इसका एयर प्रेशर मीटर देख सकते हैं। आ, मुझे तो ये एक बिल्कुल ही वर्थलेस प्रोडक्ट लगा। मैंने Naaptol से इसे ऑर्डर किया और मुझे टो, टोटल प्राइस इसकी सेवन हंड्रेड रुपीज़ देनी पड़ी। मुझे तो ये बहुत ज़्यादा घाटे का सौदा लगा और ये मेरे हिसाब से वर्थलेस है और सब दुनिया का सबसे ज़्यादा वर्स्ट प्रोडक्ट में से भी एक है।